हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? सो दोस्तों, आप लोग के टेंथ बोर्ड खत्म हो चुके हैं। टेंथ बोर्ड खत्म होना एक वाटरशेड मोमेंट होता है किसी भी स्टूडेंट की लाइफ के अंदर। ऐसा क्यों होता है मैं आपको बताता हूं। अभी तक दोस्तों आप लोगों ने स्कूल के, बहुत सारे बच्चों ने स्कूल के एग्जामिनेशंस दिए होंगे। आप में से कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिन लोगों ने कुछ ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशंस दिए, कुछ प्राइवेट ओलंपियाड्स दिए होंगे, कुछ स्टैंडर्ड ओलंपियाड्स दिए होंगे, कुछ स्टैंडर्ड एग्जामिनेशंस दिए होंगे, राइट। बट अब चीजें चेंज होने वाली है, क्योंकि दोस्तों आज तक जो भी ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशंस आपने दिए हैं वो कभी भी आपके लिए कंपलसरी नहीं थे। कंपलसरी ना होने का मतलब क्या होता है? अगर आप एनएसओ एग्जामिनेशन नहीं देते हैं, उससे आपके एट्थ से नाइन्थ क्लास में जाने में कोई डिफरेंस नहीं आता है। बट दोस्तों अब आप ऐसे एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन करने वाले हैं जो आपके लिए कंपलसरी करियर एग्जामिनेशंस हैं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं दोस्तों JEE और neet की। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों JEE और neet एग्जामिनेशन की। ये दोनों ही एग्जामिनेशन ऐसे हैं दोस्तों जो इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए कंपलसरी है। अगर आप IIT Bombay में पढ़ना चाहते हैं, आप आईआईटी दिल्ली में पढ़ना चाहते हैं, आप एम्स दिल्ली में पढ़ना चाहते हैं, इन दोनों में से किसी एक एग्जामिनेशन को आपको क्लियर करना ही पड़ेगा। इंजीनियरिंग की जितनी भी फील्ड्स हैं उसके लिए आपको JEE मेन देना पड़ेगा, फिर jee advanced की तैयारी करनी पड़ेगी। तो अब जो आप लोग फेस करते आए हैं उससे ड्रास्टिकली अलग चीज फेस करने का मौका अब आप लोगों को मिलेगा, अगर ऑब्वियसली आप JEE neet के लिए प्रिपेयर करते हैं तो। इनफैक्ट अगर आप कॉमर्स भी लेते हैं तो आप सीए सीएस के लिए प्रिपेयर करेंगे, लॉ लेते हैं, लॉ के लिए अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप लोग क्लैट का एग्जामिनेशन देंगे। ये सभी ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन है। तो ऑब्वियसली एक मेरा नेक्स्ट वीडियो जो है वो है difference between objective and subjective examination, उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। बट मैं कुछ चीजें आप लोगों को बताना चाहता हूं यहां पे, ठीक है। देखिए, आपने जैसे बोर्ड एग्जाम दिया, बोर्ड एग्जाम के अंदर आप एक रिड्यूस्ड सिलेबस पढ़ रहे हैं, राइट। एक रिड्यूस्ड सिलेबस एक साल का आप लोगों ने पढ़ा। अब मान लीजिए ये सिलेबस एक्स है, थोड़ी बहुत अलजेब्रा की यूज मैं करूंगा। अब दोस्तों आप करेंगे JEE का एग्जामिनेशन, फिर मैं आपको बात करूंगा neet का, राइट। बोर्ड एग्जाम के अंदर हिंदी, इंग्लिश ये सब होता है। अब इलेवन ट्वेल्थ के अंदर भी आप स्कूल में पढ़ेंगे और ट्वेल्थ बोर्ड देंगे तो वो चीज तो कांस्टेंट है, वो तो रहेगी सही आपके साथ। ट्वेल्थ बोर्ड के अंदर भी आप इसी तरह से एक रिड्यूस सिलेबस करेंगे जिसमें एक साल का सिलेबस कुछ वाई होगा। बट JEE के अंदर दोस्तों इलेवेंथ और ट्वेल्थ पूरा आता है और वहां पे रिड्यूस सिलेबस नहीं आता है। वहां पे एक स्पेशलाइज्ड करिकुलम होता है जिसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
ऑब्जेक्टिव पेपर आता है, राइट। आप लोगों को बिल्कुल अलग तरीके से एक स्मार्ट प्रिपरेशन करनी होगी। आप लोगों से उम्मीद की जाएगी कि तीन घंटे के अंदर आप लोग 75 प्रॉब्लम्स का आंसर करें, तीन घंटे में 75 प्रॉब्लम्स का आंसर करें, उन क्वेश्चंस को करेक्टली अटेम्प्ट करें और स्पीड, एक्यूरेसी, ये दोनों ही आप लोगों से उम्मीद की जाएंगी। तो सर ये तो एक बहुत ही ड्रास्टिक चीज है, तभी तो मैंने बोला कि it is a watershed moment for you. मैंने दोस्तों नाइन टेंथ में एनटीएसई की तैयारी की थी, इसलिए मुझे <coughs> इतनी ज्यादा दिक्कत नहीं हुई थी। उसका रीजन मैं आपको बताता हूं। एनटीएसई के अंदर भी नाइन टेंथ का सिलेबस आता था, JEE के अंदर भी इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस आता था। तो दो साल के सिलेबस को एसिमुलेट करने के लिए मेरा जो ब्रेन था वो रेडी था। अब हम लोगों को क्या आदत होती है अभी जो स्कूल से पढ़ के आए बच्चे, सर हम तो टेंथ में कुछ चीजें याद कर लेते हैं, एंड में थोड़ी सी एक्स्ट्रा एफर्ट मान लेते हैं, 95% आ जाती है। तो आप दोस्तों ये उम्मीद छोड़ दीजिए पहले तो कि 95 प्लस वाला स्टूडेंट JEE के अंदर अच्छा करता है, कोई कोरिलेशन इसका नहीं है, इस चीज में कोई रिलेशन नहीं है। दोस्तों आपके लिए 70% यहां पे शर्मनाक चीज होती है, यहां पे शानदार चीज होती है। जो चीज बोर्ड में शर्मनाक है वो यहां पे शानदार है, राइट। इस चीज को आप लोग ध्यान दें। आपको अपने स्किल्स चेंज करने पड़ेंगे। अभी कोई भी क्वेश्चन अगर आप छोड़ देते हैं ना तो आप लोगों को लगता होगा कि यार ये तो बहुत ही गड़बड़ हो गई। यहां पे आपको क्वेश्चन छोड़ना भी सीखना पड़ेगा, राइट। उसके अलावा आप लोगों को दोस्तों बहुत सारी टैक्टिक्स सीखनी पड़ेगी। आपको अपने स्टडी आवर्स, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, स्टडी आवर्स 12 से 14 घंटे करने पड़ेंगे। 12 से 14 घंटे स्टडी आवर्स आप लोगों को करने पड़ेंगे। कोचिंग करनी पड़ेगी, एक फॉर्मल कोचिंग में आप लोगों को ज्वाइन करना ही पड़ेगा, आप माने या ना माने। क्योंकि जो भी बच्चा, कोई बच्चे बोलते हैं कि सर कोचिंग करना जरूरी है क्या, कोचिंग के बिना भी हो सकता है, बहुत सारे लोगों ने किया है, रैंडम बहुत सारे एग्जाम्पल देते हैं। आप मुझे एक चीज बताइए, टॉप 100 का कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होता है जो कोचिंग के बिना हुआ हो सेलेक्ट। इस साल मतलब 2023 का रिजल्ट आप लोग देख लीजिए, first rank, second rank, third rank, हर बच्चा आपको किसी ना किसी कोचिंग के अंदर मिल जाएगा। उसका रीजन यही है दोस्तों कि ये कोई केवल पढ़ाई का गेम थोड़ी है, इसमें बहुत सारी चीजें लगेंगी। आप बहुत बार इमोशनली ब्रेकडाउन फील करेंगे, आप लोगों को एक मेंटर की रिक्वायरमेंट होगी, आप लोग को बहुत सारी चीजें आती होंगी फिर भी आपके एग्जाम में नंबर नहीं आते होंगे, वहां पे आप लोगों को अकेड हेल्प लगेगी। उसके बाद आप लोग को आता होगा, आपके नंबर भी एग्जाम में नंबर भी आते हैं, हो सकता है JEE मेन 1 के अंदर आपका पेपर खराब हो जाए, फिर JEE मेन 2 आप देंगे। तो बहुत सारे वेरिएबल्स हैं जिनको सही करने के लिए आप लोगों को मेंटरशिप की रिक्वायरमेंट होगी।
तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं वही चीजें आप लोगों को बताना चाहता हूं। पिछले काफी सारे सालों से बहुत सारे टॉप रैंकर्स मेरे थ्रू पढ़े हैं, तो मैं आप लोगों को सबसे पहला जो अनाउंसमेंट है वो कर देता हूं कि मेरा जो कोर्स है फॉर क्लास इलेवेंथ वो आने वाला है दोस्तों। मेरा जो कोर्स है क्लास इलेवेंथ के लिए वो आने वाला है, ठीक है। मेरा कोर्स दोस्तों कब आएगा मैं आप लोगों को बताता हूं। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च को मेरा कोर्स आएगा। मैं दोस्तों कंप्लीट इलेवेंथ इस बार फिर से फिर से फिर से फिर से मैं प्लस पे पढ़ाने वाला हूं, अनअकैडमी का जो प्लस प्लेटफॉर्म है। पिछले साल भी मैंने प्लस प्लेटफॉर्म पे पूरी अपनी सेवाएं दी थी, बट मैं Kota के अंदर ऑफलाइन भी पढ़ा रहा था। इस साल जो स्टूडेंट्स हैं ऑफलाइन मुझसे नहीं पढ़ पाएंगे, मैं बिल्कुल क्लियर बता रहा हूं दोस्तों। अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग प्लस पे नहीं पढ़ पाएंगे, मतलब सॉरी प्लस पे पढ़ पाएंगे, ऑफलाइन आप लोग नहीं पढ़ पाएंगे, ठीक है। बट द गुड न्यूज, आपकी जो टेस्टिंग है वो बिल्कुल Kota के हिसाब से होगी, Kota मेथोडोलॉजी से। जो नोट्स हैं आप लोग को दोस्तों अनअकैडमी की ऐप पर, अगर आप लोग अभी देखेंगे, अभी यूएलएफ भी चल रहा है दोस्तों, आठ से पंद्रह तारीख तक आप अनअकैडमी की ऐप को फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं। तो अनअकैडमी का जो स्टडी मटेरियल है वो सॉफ्ट कॉपी में आप लोगों को प्लस पे मिल जाएगा। जो इस साल बटेगा वो ऑलरेडी अपलोडेड है, तो उसी मटेरियल को हम लोग फॉलो करेंगे, ताकि मैं चाहता हूं आप मुझसे पढ़ के, आप लोग मुझसे पढ़ के क्लोजली Kota के स्टूडेंट्स, पूरे इंडिया के जो unacademy centres के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ कॉम्पीट कर सके। तो ऑल इंडिया रैंकिंग आप लोगों को इसके अंदर मिलेगी। उसके बाद दोस्तों एक और चीज आप लोगों को बता देता हूं, ठीक है, एक और चीज मैं आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों, ठीक है। ये कोर्स प्लस पर फ्रीली अवेलेबल है, मतलब आपके पास बस plus Subscription होना चाहिए। तो आप लोग दोस्तों plus Subscription खरीद सकते हैं यूजिंग द कोड पीजे लाइव। एक साल का plus Subscription, अगर आप लोग केवल इलेवंथ पढ़ना चाहते हैं तो एक साल का plus Subscription खरीद लीजिए यूजिंग द कोड पीजे लाइव। और एक डिस्क्रिप्शन में फॉर्म अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म अवेलेबल है क्लास इलेवेंथ के लिए। जो भी बच्चे क्लास इलेवेंथ मुझसे पढ़ना चाहते हैं वो ये फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये फॉर्म आप लोगों को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर ही, प्लीज इस फॉर्म को भरें। और plus Subscription, अगर आप plus Subscription डायरेक्ट लेना चाहते हैं ले लीजिए, अगर आप चाहते हैं कि टीम से डिस्कशन करना है कुछ तो आप टीम से डिस्कशन भी कर सकते हैं। ये सारी चीजें चलेंगी। और एक और चीज, यही बैच दोस्तों गेटवे टू एसआरजी होगा। आपको पता ही है बहुत सारे स्टूडेंट मेरे साथ जुड़ते हैं, फिर उनमें अच्छा पोटेंशियल दिखता है तो उनको स्पेशल रैंकर्स ग्रुप में डाला जाता है, राइट। तो दोस्तों ये पूरी प्लानिंग थी जो मैं आप लोगों को बताना चाहता था। यही चीज आप लोगों को फॉलो करनी है अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो। उसके अलावा दोस्तों अगर आप अनअकैडमी सेंटर्स पे पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy centres पे आप जो भी आपका नियरेस्ट सेंटर है वहां पे विजिट कर सकते हैं और वहां पे आप लोगों को दोस्तों सारी की सारी जो फैसिलिटीज है वो बताई जाएंगी। इलेवेंथ की जो क्लासेस हैं दोस्तों लार्जली सब जगह मार्च एंड से अप्रैल फर्स्ट वीक में स्टार्ट, ठीक है। आप लोगों को दोस्तों तब तक हम लोग एक ब्रिज कोर्स करा रहे हैं, वो ब्रिज कोर्स एटीन्थ ऑफ मार्च से स्टार्ट हो, राइट। एटीन्थ ऑफ मार्च से ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मार्च तक दोस्तों आपका ब्रिज कोर्स स्टार्ट हो, मतलब चलेगा, जिसके अंदर बेसिकली टेंथ की वो चीजें आप लोग को पढ़ाई जाएंगी जिनको अगर आप करते हैं तो आपको इलेवेंथ में बहुत ज्यादा बेनिफिट मिल जाएगा, आपको इलेवेंथ में बहुत ज्यादा बेनिफिट मिल जाएगा। एंड प्लीज कोशिश ये कीजिए कि आप इस ब्रिज कोर्स को ओलंपियाड कॉर्नर चैनल पर लाइव अटेंड करें ताकि आप लोगों को डायरेक्ट बेनिफिट मिल सके इस चीज का। उसके अलावा कोचिंग कोई सी भी लीजिए दोस्तों, अगर मैं आपको बहुत ऑनेस्टली बता रहा हूं, अगर आप टेंथ से इलेवेंथ जाके JEE की तैयारी करना चाहते हैं, रिक्वेस्ट है मेरा, JEE की तैयारी अगर आप लोग करना चाहते हैं, neet की तैयारी अगर आप लोग करना चाहते हैं, please start by tenth of April. अगर करनी है तो टेंथ अप्रैल तक स्टार्ट कर लो, कोचिंग वोचिंग फाइनलाइज करके। ज्यादा वेट मत किया करो यार। मैं तुम्हें बता रहा हूं, जो बच्चे मई जून अपने टेंथ बोर्ड का रिजल्ट में वेट करके फिर करते हैं ना, उनके लिए आके एडजस्ट करना बहुत मुश्किल होता है। मैंने आप लोगों को बताया एडजस्ट करना बहुत मुश्किल होता है इन सब चीजों में। देखो आप कितना ड्रास्टिक डिफरेंस, तो आपको एडजस्ट करने के लिए एक महीना भी तो चाहिए यार। वो एक महीना दोस्तों अप्रैल में आप लोगों को मिल सकता है क्योंकि स्टार्टिंग में बहुत रिलैक्स पढ़ाई होगी। बट अगर आप मई जून के बैचेस ज्वाइन करेंगे ना तो आप लोगों को वो एक महीने का जो कुशन है वो नहीं मिल पाएगा। सो आई होप आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ गई है। तो प्लीज डिस्क्रिप्शन में जो फॉर्म अवेलेबल है उसको आप भर सकते हैं। उसके अलावा ULF का भी जो लिंक है वो आपके पास अवेलेबल है। फ्री सब्सक्रिप्शन अगर आप एक्सेस करना चाहते हैं उसका डिस्क्रिप्शन में भी लिंक अवेलेबल है। Let's crack it.